हे गाइस, मेरा फास्ट वीडियो आपका अगर देखा होगा पार्ट वन, तो उसमें देख आपको दिखाई देगा कि मैंने इसको मॉडिफाई कर रहा था। तो गाइस मेरा आज पूरा कंप्लीट हुआ, ये पार्ट टू बनेगा। तो गाइस मैंने क्या किया है, इसको ये जो पेपर है ये रेडियम नहीं है, ठीक है, ये मैट फिनिशिंग है, मैट एक फिनिशिंग है। ये मैट का थोड़ा स्टाइलिश फिनिशिंग दिया हुआ है, क्योंकि जो भी कुछ छेद वगैरह रहता है तो इसके ये रहेगा तो इसमें उतना दिखाई नहीं देगा। अच्छा गाइस ये इतना चमक क्यों दे रहा है, क्योंकि गाइस ये भी अंदर एक स्टिकर लगा हुआ है। मेरा अगर जो बाइक आप देखे होंगे, बाइक का मॉडिफिकेशन जो मैंने दिया था, उस बाइक का जो विंडोज़ ग्लास था, उस ग्लास में वाइट ग्लास में वो लगा हुआ था चीज़ था, वही चीज़ मैं पहले इसको चिपकाया। क्यों? क्योंकि मैंने जो इसमें जो वायरिंग किया था इस, इसके साइड में, तो ये अगर दे देंगे तो कोई कहीं भी ये पानी इसके अंदर नहीं घुसेगा, तो इसीलिए मैंने ये स्टिकर पहले दिया, ठीक है। उसके बाद फिर मैट फिनिशिंग किया, फिर उसके बाद क्या किया है, ये देखिए जो स्टील कलर का जो क्रोम जैसे जो दिख रहा है आपको, ये ब्लैक रेडियम के ऊपर ये स्टील का क्रोम लगाया है स्टिकर, फिर ऊपर ये लगा दिया, ठीक है। इसका फिनिशिंग हुआ है। तो गाइस ये फिनिशिंग मेरा हो चुका है। तो इसके बाद ये वाला क्यों दिया मैंने, अब कोई कोई भी कुछ भी स्टिकर दे सकते हो। मैंने ये स्टिकर इसलिए दिया क्योंकि इसमें वायर वगैरह जो था थोड़ा सा तो इफेक्ट दिखेगा ही, क्योंकि ये मैट फिनिशिंग जो भी कुछ भी किया मैंने उसके ऊपर दिखेगा ही। लेकिन उसके ऊपर अगर कोई ऑब्जेक्ट आ जाता है, जैसे मैंने हनुमान जी का थोड़ा एक लगा दिया है, कोई ऑब्जेक्ट आ जाता है तो वो वायरिंग आपको उतना दिखेगा नहीं, दिखेगा ही नहीं बोल सकते हो। तो मैंने इसीलिए ये चिपका दिया है कि ये ऑब्जेक्ट आ गया। मैंने दोनों साइड को इस हिसाब से चिपकाया, देख लीजिए। इसको फिर इधर साइड पे घुमा लिया, फिर दोनों साइड से जब लगाऊंगा ये देखने में अच्छा लगे। दोनों का फिनिशिंग हो चुका है गाइस, ठीक है। ये जो कलर दिख रहा है, ये चमक रहा है, ये इसी चीज़ का है। अब ये मेरा <clears throat> डिस्क्रिप्शन दे दिया, बस इसके ऊपर रेडियम तो लगा दिया मैंने, रेडियम किया हुआ है, देख सकते हैं इसमें रेडियम किया हुआ है। सो गाइस अब हम्म ये जो हो गया, रेडियम चिपका दिया हुआ है, बस अच्छे से रेडियम चिपकाया था। <coughs> ये थोड़ा <coughs> अभी मुझे दिखा कि ये जो दाग नज़र आया, कोई बात नहीं, ये मैं कल लेकर जाऊंगा फिर से, ऊपर से और एक रेडियम ऐसे चिपका दूंगा तो ये ये वाला गायब हो जाएगा।
ठीक है। बस अब थर्ड पार्ट में बनाऊंगा, फिर और एक थर्ड पार्ट बनाऊंगा जिसमें मैं बाइक के, के अंदर लगाऊंगा, लगाने के बाद कैसे दिखता है वो मैं चीज़ दिखाऊंगा, ठीक है। बाय।